शनिवार 3 फरवरी गो अंडर 19 वीश्व कप के खिताबी मुकाबले में भारत और आस्टेलिया की जूनियर टीम आमने सामने होगी इस मुकाबले के लिए पूर्व भारतिय कप्तान सौरव गांगुली का मानना है कि भारतिय टीम और अस्टेलिया को हरा कर खिताब अपने नाम कर सकती है गांगुली ने कहा भारतिय अंडर 19 टीम अच्छा खेल रही है टीम में पृत्वी शोग, शुभम गिल, कमलेश नागर कोटी, शिवम मावी और इशान पोरेल जैसे कई प्रतिफाशाली खिलाडी है हमारे बोर्ड के सदस्य ने जूनियर अंडर 19 और सीनियर स्थर पर खिलाडियों को तयार करने में काफी समय दिया है आप धाचे के बिना खिलाडी तयार नहीं कर सकते, यह हमारी विवस्था की देन है अगले पांच साल में उस्टेलिया और इंग्लैंड के अलावा भारती क्रिकेट दुनिया में सर्वस्रेश्ट होगा बता दे कि अंडर 19 वर्ल्ड कप का फाइनल मैच तीन फरवरी को भारत और उस्टेलिया के वीच खेला जाएगा इस टूर्णामेंट के कॉर्टर फाइनल में भारती टीम ने बांगलादेश और सेमी फाइनल में पाकिस्तान को हराया था NMF News की रिपोर्ट